जब लड़की के साथ रंगे हाथ पकड़े गए Bollywood सितारे और हो गया उनका ब्रेकअप। इस लिस्ट में सबसे पहले आते हैं रणबीर कपूर और दीपिका पादुकोण। जब इन दोनों का ब्रेकअप हुआ तो पूरी इंडस्ट्री में बवाल मच गया, क्योंकि किसी को भी इस बात की उम्मीद नहीं थी। फ़िल्म बचना ए हसीनों के टाइम पर रणबीर और दीपिका का अफेयर शुरू हुआ था। दोनों कई साल तक रिलेशनशिप में रहे। दीपिका ने एक अवार्ड फ़ंक्शन में खुलेआम रणबीर से अपने प्यार का इजहार किया था। उन्होंने अपनी नेक पर आर के नाम का टैटू भी बनवा लिया था। फिर एक टाइम के बाद इनका रिश्ता टूट गया। एक मैगजीन इंटरव्यू में दीपिका ने बताया कि रिलेशनशिप के दौरान रणबीर ने कई बार उन पर चीट किया। पहले वो ये समझ नहीं पाई, पर जब उन्होंने रणबीर को कैटरीना कैफ के साथ रंगे हाथ पकड़ा, तब ये रिश्ता उन्होंने खत्म कर दिया। वहीं रणबीर ने बाद में अपने ब्रेकअप्स के बारे में ये कहा कि ये सब उनकी इमेच्योरिटी की वजह से हुआ। वो उस टाइम रिश्तों की सीरियसनेस को समझ नहीं पाए थे। बाद में दीपिका को उनका सच्चा प्यार रणवीर सिंह मिले, जिनसे उन्होंने शादी की। वैसे ऐसा भी नहीं है कि रणवीर से धोखा सिर्फ़ दीपिका को ही मिला हो। आलिया के हस्बैंड का दीपिका के टाइम पर ही कैटरीना कैफ के साथ अफेयर शुरू हो गया था। फ़िल्म अजब प्रेम की गजब कहानी के टाइम पर दोनों का अफेयर शुरू हुआ, जिसकी वजह से ही रणबीर का दीपिका से ब्रेकअप हुआ, जिसके बाद रणबीर और कैटरीना कैफ दोनों लगभग छह साल तक रिश्ते में रहे, जिसमें से कुछ टाइम वो लिव इन रिलेशनशिप में भी रहे, पर फिर इनका रिश्ता टूट गया। ब्रेकअप की ऑफिशियली तो कोई वजह सामने नहीं आई, पर कहा जाता है कि रणबीर कपूर दीपिका के बाद कैटरीना कैफ को भी चीट करने लगे थे। साथ ही रणबीर कपूर की मदर नीतू कपूर और बाकी फैमिली कैटरीना कैफ को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। वो नहीं चाहते थे कि कैटरीना उनके घर की बहू बने। इन्हीं वजहों से दोनों का ब्रेकअप हो गया। आज कैटरीना कैफ अपने ट्रू लव विकी कौशल से शादी कर चुकी है और रणबीर आलिया भट्ट के साथ खुश है। ऋतिक रोशन और कंगना रनौत के बीच की लड़ाई से तो पूरा देश वाकिफ है। कंगना रनौत ने टीवी शो आपकी अदालत में खुलकर ऋतिक रोशन और अपने रिश्ते पर भी बात की। कंगना ने बताया कि क्रिश थ्री फ़िल्म के टाइम पर उनका ऋतिक रोशन के साथ अफेयर शुरू हुआ था। ऋतिक कहते थे कि वो अपनी वाइफ सुजैन खान से परेशान है और उनसे तलाक लेकर वो कंगना से शादी करेंगे। पर बाद में ऋतिक का अपनी वाइफ सुजैन खान से डिवोर्स तो हुआ, पर उन्होंने कंगना से शादी नहीं की और ऋतिक से मिले इस धोखे का सच कंगना ने पूरी दुनिया के सामने रखा। पर इस रिश्ते को लेकर ऋतिक रोशन ने कभी भी कोई बयान नहीं दिया और कंगना की हर बात को सिर्फ़ इग्नोर किया। इस वजह से कुछ लोग कंगना को ही गलत कहते हैं। अब इनके रिश्ते का क्या सच था, वो पूरी दुनिया को सिर्फ़ एक तरफा ही पता है। करीना कपूर, शाहिद कपूर। करीना कपूर और शाहिद कपूर का रिलेशनशिप आज भी Bollywood का हॉट टॉपिक बना रहता है। इतने साल बाद भी दोनों एक दूसरे के सामने आने से बचते हैं। इनके रिश्ते की शुरुआत तब हुई जब करीना ने शाहिद को इश्क विश्क फ़िल्म में देखा और वो उनके चॉकलेटी लुक्स की दीवानी हो गई। उसके बाद दोनों को फिदा फ़िल्म ऑफ़र हुई और इसे फ़िल्म की शूटिंग के टाइम करीना ने शाहिद को प्रपोज किया। करीना के कई प्रपोजल के बाद शाहिद ने उन्हें आखिर में हाँ कह ही दिया, पर दोनों ने साथ में जितनी भी फिल्म्स की वो फ्लॉप रही। पर जब दोनों जब भी मेट फ़िल्म कर रहे थे तब इनका ब्रेकअप हो गया। दोनों का एक किसिंग वीडियो वायरल हो गया था जो इस ब्रेकअप के होने की वजह बना। पर इन दोनों का ये रिश्ता पहले से ही खराब होने लगा था।
क्योंकि जब वी मेट से पहले शाहिद करीना की जोड़ी ऑन स्क्रीन लगभग फ्लॉप थी और करीना की मां बबीता कपूर और बहन करिश्मा कपूर शाहिद को पसंद नहीं करती थी। उन्हें लगता था कि शाहिद करीना को वो लग्जरी लाइफ नहीं दे पाएंगे जो उन्हें कपूर खानदान में मिलती है। इसी बीच सैफ अली खान ने भी करीना को प्रपोज कर दिया था। इन सभी वजहों से शाहिद करीना का रिश्ता टूट गया। अक्षय कुमार, रवीना टंडन। अक्षय कुमार की इमेज आज एक परफेक्ट फैमिली मैन की है, पर 90s के दौर में ऐसा नहीं था। वो Bollywood के कैसनोवा कहे जाते थे। उनका कब किसके साथ अफेयर चल रहा होता था किसी को भी पता नहीं चलता था। पर कहा जाता है कि अक्षय कुमार और रवीना टंडन ने सीक्रेटली एक मंदिर में सगाई भी कर ली थी, जिसके बारे में सालों बाद रवीना टंडन ने एक इंटरव्यू में बताया। पर यह रिश्ता टूटा क्योंकि रवीना को पता चला कि अक्षय ने इसी तरह से दो और लड़कियों से सगाई कर रखी है। उस टाइम अक्षय कुमार का एक्ट्रेस रेखा और शिल्पा शेट्टी के साथ भी नाम जोड़ा गया था। कहा जाता है अक्षय ने शिल्पा शेट्टी के लिए रवीना टंडन को छोड़ा था। मीडिया भी कंफ्यूज था कि अक्षय रवीना से शादी करेंगे या फिर शिल्पा शेट्टी से, पर सबको गलत साबित करते हुए एक दिन अचानक ही अक्षय कुमार की ट्विंकल खन्ना से शादी की बात सामने आई। ट्विंकल से शादी होने के बाद भी अक्षय के अफेयर्स नहीं रुके। शादी के बाद प्रियंका चोपड़ा से अक्षय कुमार के अफेयर्स की बात सामने आई थी, जिसकी वजह से ट्विंकल ने अक्षय को सबके सामने थप्पड़ मारा था। वो दिन है और आज का दिन है, अक्षय कुमार का किसी से भी कोई अफेयर होने की कोई बात सुनने को नहीं मिली और आज उनकी इमेज एक फैमिली मैन की बन चुकी है। सलमान खान, ऐश्वर्या राय। सलमान खान की शादी और पुराने सभी अफेयर्स वैसे तो आज भी Bollywood की सबसे बड़ी कंट्रोवर्शियल खबर बने रहते हैं, पर ऐश्वर्या राय से उनका ब्रेकअप उनके अफेयर से भी ज्यादा बड़ी खबर रहा। हम दिल दे चुके सनम फिल्म के टाइम पर सलमान और ऐश का अफेयर शुरू हुआ था, पर यह रिश्ता बहुत ज्यादा दिन टिका नहीं, क्योंकि ऐश्वर्या सलमान खान के पॉजिटिव और वायलेंट नेचर से परेशान हो चुकी थी, इसीलिए वो विवेक ओबराय के साथ रिलेशनशिप में आ गई थी। पर सलमान खान ये बर्दाश्त नहीं कर पाए। उन्होंने पहले तो विवेक ओबराय के साथ मारपीट की और बाद में ऐश्वर्या और विवेक दोनों के ही करियर को बर्बाद करने की कसम खा ली। सलमान की वजह से ऐश्वर्या राय और विवेक ओबराय का ब्रेकअप भी हो गया और दोनों से काफी सारी फिल्म्स भी छीन ली गई थी। आखिर में आते हैं जॉन अब्राहिम, बिपाशा बसु। आज भले ही जॉन अब्राहिम की इमेज फिटनेस फ्रिक, देशभक्त टाइप हीरो की बन चुकी है, पर हमेशा से ऐसा नहीं था। 2000 का दशक ऐसा वक्त था जब वो Bollywood में एक बोल्ड रोमांटिक हीरो हुआ करते थे और तब फिल्मों से ज्यादा वो बिपाशा बसु के साथ रिलेशनशिप को लेकर खबरों में रहते थे। दोनों को काफी बोल्ड कपल माना जाता था क्योंकि दोनों उस वक्त लिव इन रिलेशनशिप में रहते थे और ये बात पब्लिकली एक्सेप्ट भी करते थे। दस साल तक इनका ये रिश्ता चला। सबको लगता था कि ये दोनों किसी भी वक्त शादी कर सकते हैं, पर ऐसा हुआ नहीं। दस साल के रिश्ते के बाद इनका ब्रेकअप हो गया। ब्रेकअप का रीजन ये था कि इतने साल के रिश्ते के बाद भी जॉन बिपाशा से शादी नहीं करना चाहते थे, इसीलिए ये रिश्ता टूट गया। जिसके बाद दोनों ने ही मीडिया में एक दूसरे को बहुत बुरा भला कहा और आज भी दोनों एक दूसरे के बारे में बात तक करना पसंद नहीं करते हैं। तो ये थे Bollywood के कुछ वो कपल्स जिनका अफेयर्स भी फेमस रहा और ब्रेकअप भी। वैसे आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताइएगा।